अस्सलाम वालेकुम। Welcome to JAFARSIR'S E-CLASS JEC। Jafar sir के ई क्लास में आपका स्वागत है, वेलकम है, खुशामदीद, इस्तकबाल। आज ये हमारा ग्रामर सीरीज़ के पीरियड का तीसरा पीरियड है और इस पीरियड में आज हम पार्ट्स ऑफ स्पीच का जो पहला पॉइंट है नाउन, वो देखेंगे। The noun is a word which denotes a person. यानी नाउन वो वर्ड होता है, वो लफ्ज़ होता है जो किसी पर्सन यानी शख्स, एनी लिविंग बीइंग कोई जानदार, अ प्लेस जगह, किसी जगह, अ थिंग किसी चीज़, एंड एन आइडिया और कोई ख्याल, इसके नाम को नाम नाउन कहते हैं, इस्म कहते हैं। उर्दू में हम इसे इस्म कहते हैं और मराठी में इसे नाम कहते हैं। अब किसी शख्स के, कोई जानदार चीज़ के, कोई जगह के और कोई ख्याल के नाम को हम क्या कहेंगे? इस्म कहेंगे, जिससे उसका पता चलता हो, नाम का पता चलता हो। The words taught by the parents to their kids are mostly nouns. यानी वो अल्फाज जो बच्चों को सिखाए जाते हैं अपने वालिदैन के ज़रिए, अपने यानी वालिदैन जो अपने बच्चों को जो सिखाते हैं ना वर्ड्स, वो आम तौर पर जो है ज़्यादातर क्या होते हैं, वो नाउन ही होते हैं, है ना। क्या क्या सिखाते हैं देखिए, नाम सिखाते हैं, हाँ, कोई यानी लोगों के नाम, अब्बा का नाम, अम्मी का नाम, रिश्तेदारों के नाम, हाँ, ननियाल वालों के नाम, ददियाल वालों के नाम, कोई चीज़ों के नाम, फल के नाम, हाँ, फूल के नाम, जगह के नाम, शहर के नाम, चीज़ों के नाम, ये जो भी चीज़ें हैं ये हम क्या सिखाते हैं असल में बच्चों को नाउन ही सिखाते हैं। अब नाउन में हम देखेंगे singular and plural forms of nouns. अब नाउन आ गया ना, तो नाउन के में जो है उसके दो फॉर्म्स है, एक है सिंगुलर यानी वाहिद और एक है प्लूरल यानी जमा।
सिंगुलर वाहिद एक वचन, प्लूरल जमा अनेक वचन, इसमें हम इसका मुताला करेंगे। नंबर एक देखते हैं, उसमें most of the noun of singular form change to plural forms by adding the letters, the letter S. हाँ, ज़्यादातर जो नाउन होते हैं उन्हें प्लूरल बनाने के लिए, जमा की हालत में बनाने के लिए, लाने के लिए या लिखने के लिए सिर्फ उसके आखिरी में एस यानी जोड़ देते हैं तो वो उसकी, अ, उसका प्लूरल बन जाता है, अनेक वचन बन जाता है, जमा बन जाता है। एग्जाम्पल देखिए यहाँ पर ई जी दिया हुआ है। एग्जाम्पल मदर, मदर्स है ना, माँ, मदर्स माएँ, गर्ल लड़की, गर्ल्स लड़कियाँ, पेन कलम, पेन्स कलमें, बुक किताब, बुक्स किताबें, हैंड हाथ, हैंड्स दो हाथ, पीक, अ, यानी चोटी जो पहाड़ वगैरह की होती है, और पीक, अ, पिक्स चोटियाँ, स्कूल स्कूल स्कूल्स कई स्कूल, रोड सड़क, रोड्स सड़कें, कार गाड़ी, कार्स गाड़ियाँ, साइकिल साइकिल साइकिल्स साइकिलें, एक से ज़्यादा साइकिल। तो देखिए इसके अंदर सिर्फ क्या जोड़ा गया, एस जोड़ा गया वो नाउन को, तो वो उसका प्लूरल जमा बन गया। नंबर सेकेंड है उसमें nouns ending in S comma S H comma E S comma Q Z get the plural forms by adding E S at the end of the words. उसके, अ, ऐसे नाउन जिसके आखिरी में, अ, एस आता है या एस एच आता है या ई एस आता है या क्यू जेड आता है, तो इसके, अ, इसका प्लूरल बनाने के लिए आखिरी में उसके सिर्फ एस लगाने से चलेगा नहीं, पहले वाले की जैसा। अब यहाँ पर ई एस लगाना पड़ेगा तो उसका वो प्लूरल बनेगा, अनेक वचन या जमा बनेगा। जैसे यहाँ दिया हुआ एग्जाम्पल बस, देखो बी यू एस आया, एस आया आखिरी में तो, अ, उसका हो जाएगा buses, B U S E S, E S लगा वहाँ पर। हाँ, बस एक बस, बसेस कई बस। अ, बुश झाड़ी, बुशेस ई एस लगा, देखिए बुशेस झाड़ियाँ। ब्रांच शाख, ब्रांचेस शाखें। बॉक्स डब्बा, बॉक्सेस डब्बे।
टोपेज, ये एक हीरा है, कीमती पत्थर। टोपाजेस, कई कीमती पत्थर। अब नंबर थ्री देखिए देखिए वहाँ पर एग्जाम्पल दे रहा है, उसमें नंबर वन है सिटी, सिटीज़। सिटी में देखिए आखिरी में वाई आया है तो वो वाई तब्दील हो गया आई में और उसे ई एस लगा तो वो हो गया सिटीज़। सिटी शहर, सिटीज़ कई शहर। नंबर दो है बॉय, तो उसका हुआ बॉयज़। अब देखिए यहाँ पर भी वाई लगा, लेकिन वाई तब्दील आई ई एस में नहीं हुआ, डायरेक्ट सिर्फ उसे क्या लग गया, एस लग गया। तो क्या हो गया ये बॉय लड़का, बॉयज़ लड़के। अभी क्यों है तो हम उसका नीचे देखेंगे, डेफिनेशन दिया हुआ है उसने, उसका खुलासा। Both the words end in the letter Y, यानी दोनों अल्फाज वाई पर ख़त्म हो रहे हैं, उनके आखिरी में वाई आ रहा है। सिटी में भी वाई आया है और बॉय में भी वाई आया है, लेकिन but in the plural forms different rules are applied. लेकिन प्लूरल फॉर्म्स में मुख्तलिफ जो उसका जो ज़ाब्ता है, जो रूल्स है, वो अपनाया गया है। जैसा कि पहले सिटी में देखिए आई ई एस हो गया वाई निकल कर, और बॉय में जो है बॉय जैसा का वैसा है, खाली एस लगाया गया। तो यहाँ पर जो है इस, इनके जो रूल्स है, इनके जो ज़ाब्ता है, इसका जो फार्मूला है वो यहाँ पर चेंज होता है, अलग हो गया है। क्यों हुआ है, अब उसके आगे, आगे उसके यानी जो है वजाहत हम देखेंगे। In the first word the preceding to Y is consonant, है ना। अब देखिए जो अल्फ़ाबेट्स हैं एक से लेके छब्बीस तक, यानी ए से लेके जेड तक जो छब्बीस अल्फ़ाबेट्स है, इसमें हम देखते हैं कि फाइव वावेल्स है, ए ई आई ओ यू, ये वावेल्स है, और इसको छोड़कर जो इक्कीस है, ट्वेंटी वन जो है ना, वो कॉन्सोनेंट है। हाँ, जैसे कि बी हो गया, सी हो गया, डी है, एफ है, हाँ, इस तरह के ये जो है कॉन्सोनेंट है। तो अब वो यही बतला रहा है कि पहला जो वर्ड है सिटी, सिटी में वाई आखिरी में आया, लेकिन वाई से पहले कॉन्सोनेंट है टी, इसलिए उसका ज़ाब्ता ये बनेगा कि वो वाई निकल जाएगा और आई ई एस लगेगा। लेकिन जो दूसरा वर्ड है बॉय, बॉय में वाई से पहले जो है ओ है, और ये ओ क्या है, वावेल है, और ये वावेल यानी हुर्फ इल्लत है, ये हुर्फ इल्लत है, वावेल है, इसलिए उसको ये रूल्स लागू नहीं होता, वो इस ज़ाब्ते में नहीं आता, बल्कि जैसे कि वैसा रहेगा और खाली एस लगेगा। अब हम उसके आगे देखेंगे क्या कह बतलाते हैं वो। In the second word the letter Preceding to Y is a vowel, वो क्या है, वावेल है। सेकेंड वर्ड में वाई से पहले ओ वावेल आया हुआ है। Such as such different rules are applied, इसलिए वहाँ पर ये जो है मुख्तलिफ या दूसरा अलग से यानी जो है रूल इस्तेमाल हुआ है। वो पहले का रूल जो है वाई हटाकर ई आई ई एस लगाना, ये कब होता है, जब वाई के पहले कॉन्सोनेंट हो तो। Two more examples based on the above said rules are. अब इसी तरह के जो ऊपर का जो हमने तरीक़ा देखे हैं, जो ज़ाब्ता देखे हैं, उसी पर यानी उन्होंने क्या किए हैं, नीचे एग्जाम्पल दिए हुए, मिसाल दिए हुए। ए है देखिए बॉडी, तो उसका हो गया bodies, B O D, Y निकल गया और उसकी जगह लग गया आई ई एस, है ना, क्योंकि वाई से पहले वहाँ डी है और डी कॉन्सोनेंट है। अब उसके बाद देखेंगे बी है, बी है टॉय, टॉय यानी खिलौना, तो टॉयज हो गया उसका, तो वाई निकल के I S ने लगा, वाई से पहले ओ है इसलिए टॉय जैसे कि वैसे आएगा और खाली एस लगेगा तो हो जाएगा टॉयज, टॉयज यानी खिलौने। उसके बाद देखिए नंबर फोर है, रोमन अदद में लिखा हुआ, now let us examine some plural words ending with the letter O. अब लेटर ओ पे जो uh, ख़त्म होते हैं वावेल्स, वो उसका प्लूरल किस तरह से बनेगा। नंबर वन रेडियो, रेडियोज, देखिए खाली एस लग रहा है। Studio, studios, dynamo, dynamos, piano, pianos, हाँ पियानो बजाने का जो रहता है तो वो पियानो का हो गया पियानोज, खाली एस लगा वहाँ पर, है ना, तो ये उसके प्लूरल अनेक वचन बन गए। अब इसका रूल क्या बतला रहे हो, the preceding letters to O in the first two words are vowels. हाँ पहले जो दिए हुए हैं वो क्या है, वावेल्स है। ओ से पहले क्या आया, रेडियो में आई आया जो वावेल्स है। इसमें क्या आया, ओ से पहले आई आया, वो भी क्या है, वावेल्स है, सिर्फ एस लगा। उसके बाद डायनामो में ओ से पहले आ, जो है एम है जो कॉन्सोनेंट है। अब यहाँ देखेंगे हम पियानो में ओ से पहले एन है, वो एन भी क्या है, कॉन्सोनेंट है। तो यहाँ पर जो बतला रहे हैं कि based on this S is added to make plurals, वो प्लूरल्स यानी बनाने के लिए उसमें एस जोड़ा गया सिर्फ। लेकिन अब देखिए तो कौन सा रूल्स बताते हैं वो, खाली वो डायनामो और पियानो को छोड़कर नीचे अब देखिए दूसरे ओ वाले बतला रहे हैं वो, in the third and fourth words no such vowel precedes ओ, ओ, ओ से पहले यानी वावेल्स नहीं है। These are exceptions, ये इन्हीं को छोड़कर है ना, ये एक्सेप्शंस है, ये ज़रा हटकर है, इसको अगर छोड़ दिए तो the following are some of the plural words ending with O. अब ये देखो नीचे के भी जो वर्ड है वो ओ पे ख़त्म हो रहे हैं, लेकिन ओ से पहले वहाँ पर कॉन्सोनेंट है। नंबर वन पोटैटो यानी आलू, पोटैटोज हो गया। अब वहाँ पर ओ के बाद ई एस लगा, ओ के बाद क्या लगा, ई एस लगा, यानी ओ से पहले अगर कॉन्सोनेंट है तो ओ के बाद ई एस लगेगा, लेकिन डायनामो और पियानो को छोड़कर, ये एक्सेप्शन है, इन इसमें ये, ये रूल में वो शामिल नहीं होते। नंबर टू है इको, उसका होगा इकोज, ई एस लगेगा देखिए आखिरी में। नंबर थ्री टोमेटो, तो टोमेटोज ई एस लगा। In the said words the preceding letter to O is not a vowel. ये जो यहाँ पर जो बताया गया है कि वावेल से पहले वहाँ पर, अ, ओ से पहले वावेल नहीं आया है, इसलिए ई एस लगा। Hence E S is suffixed to the singular noun, uh, to form plural. हाँ, इसलिए वहाँ पर क्या लगा, सफिक्स, यानी उसको, आ, उसको जोड़ा गया, लाहिक है उसके पीछे यानी जो है लगाया गया, उसे सफिक्स कहते हैं, जिसे हम उर्दू में लाहिक कहते हैं, है ना। पीछे जो लफ्ज़ यानी जुड़ता है वो क्या जुड़ा वहाँ पर, ई एस, ये हुर्फ जोड़ा गया, ये सफिक्स हुआ वहाँ पर, अ, तो उसका क्या बन गया, वो सिंगुलर का प्लूरल बन गया। The following words are rather typical and they do not fall under any of the rules detailed above. ये जो ऊपर के हमने जो, अ, रूल्स देखे हैं, ये रूल्स में ये नीचे के जो अब अल्फाज दिए गए हैं, जो ब्लू कलर में देखो आखिरी में, वो एक भी लफ्ज़ वो रूल्स में नहीं बैठता। ये ज़रा डिफरेंट टिपिकल है, यानी ज़रा मुख्तलिफ किस्म के है, ज़रा अजीब व गरीब है, हाँ, इनके बहुत ही अलग हो जाते हैं यानी, अ, प्लूरल फॉर्म। जैसे कि अब यहाँ देखिए नंबर एक दे रहा है वो son in law, son in law, son in law किसे कहते हैं, सन इन लॉ कहते हैं दामाद को, हाँ। और जो ये सन इन लॉ है तो अब उसका क्या होगा, सन्स इन लॉ, कई दामाद, हाँ। उसके बाद है देखिए, अ, brother in law, brother in law यानी, अ, साले साहब, या, अ, जो है भवनई को भी यानी कहते हैं, तो ब्रदर इन लॉ जो है वो उनका होगा ब्रदर्स इन लॉ। उसके बाद देखिए माउस, माउस यानी चूहा, उसका हो गया माइस। कोई रूल में बैठा के देखिए कोई अजब अजीब हो गई, मैंने अलग ही स्पेलिंग हो गई उसकी, M I C E mice चूहे। मैन आदमी, मेन आदमियाँ। टूथ दांत, टीथ दांत, कहीं दांत। कैटल, अब कैटल का देखिए कैटल ही है, मवेशी मवेशियाँ। शीप भेड़, तो उसका क्या है शीप, कहीं भेड़ को भी शीप ही कहते हैं, यानी जो का तू जैसे कि वैसा। इस तरह से यहाँ पर हमने जो है इस पीरियड में नाउन देखे हैं। अब नाउन की मुख्तलिफ जो किस्में हैं वो इंशाल्लाह आगे के पीरियड में देखेंगे। इस वीडियो को और भी अच्छी तरह से देखिए, इससे कुछ सीखिए और इसे अपने नोटबुक में गुड हैंडराइटिंग में लिखकर अपने अपने ग्रुप पर भेजें, अपने टीचर से चेक कराएं कि हमने ये बराबर लिखे हैं और इसमें कुछ अगर ये अपने लिखावट में गलती हो गई होंगी तो उसे दुरुस्त करें और दुरुस्त करने के बाद उसे और यानी एक मर्तबा लिखे कि वो अपनी गलती क्या हो जाए, दूर हो जाए और हम अच्छी तरह से पढ़ने लिखने वाले, समझने वाले और अच्छा यानी जो है इम्तिहान देकर आगे यानी कामयाब होने वाले तालिब इल्म बने। हम आपके लिए दुआ करते हैं, आप हमारे लिए दुआ करो और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आगे पहुंचाने के लिए शेयर करो, वीडियो को लाइक करो। इस चैनल पे अगर कोई नया है तो वो इस, इस चैनल को सब्सक्राइब करे। आगे के वीडियो हासिल करने के लिए बेल बेल आइकॉन पे क्लिक करें। अपना ख्याल रखें, शाद रहे, आबाद रहे। Bye bye, good bye, have a nice day.